आप सभी को भारत भूषण गौड़ का प्रणाम। हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। ग्रहों के गोचर और चाल ज्योतिष में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और Shani Dev के रूप में जो जाने जाते हैं, उन Shani जी को, Shani Dev को कर्मफल और उचित पुरस्कार प्रदान करने वाला माना जाता है। जब भी Shani की स्थिति में थोड़ा परिवर्तन होता है तो इसका प्रभाव सभी राशियों के व्यक्तियों पर पड़ता है। 17 जून 2023 को Shani अपनी स्वराशि कुंभ में वक्री हो गए हैं। ज्योतिष शास्त्र में ग्रहों के गोचर की घटना का बहुत महत्व है। Vakri Shani अब 4 नवंबर 2023 को मार्गी होंगे। Shani की वक्री चाल के इन 140 दिनों में पांच राशियों का भाग्य चमकेगा। जाने इन राशियों के बारे में। मेष राशि। मेष राशि के जातकों के लिए Shani की वक्री गति अनुकूल रहेगी। उनके आय के स्रोतों में वृद्धि होगी और नौकरी करने वालों को प्रगति का अनुभव होगा। सामाजिक दायरे का विस्तार होगा और वे उच्च पदस्थ व्यक्तियों के साथ संबंध विकसित करेंगे। वृष राशि। वृषभ राशि के जातकों को इस गोचर के दौरान career growth का अनुभव होगा। अचानक धन लाभ संभव है और आय में वृद्धि होगी। हालांकि काम के दबाव के चलते उन्हें कुछ छोटी मोटी चुनौतियों का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन property से जुड़ा मामला सुलझ सकता है। मिथुन राशि। Shani की वक्री गति के कारण मिथुन राशि के जातकों को विदेश में रहने वाले, विदेश में रहने या बड़ी कंपनियों में काम करने का अवसर मिल सकता है। छात्रों के लिए विदेश में अध्ययन का सपना साकार होगा और नौकरी या व्यवसाय से जुड़े लोगों के लिए यह समय अनुकूल रहेगा। कन्या राशि। Shani की वक्री गति कन्या राशि के जातकों को विशेष लाभ देगी। उन्हें व्यवसाय या नौकरी में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। हर प्रयास में सफलता मिलेगी और उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। किसी महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट के लिए कर्ज लेने के बारे में भी विचार कर सकते हैं। धनु राशि। धनु राशि के जातकों के लिए को Shani की वक्री गति से काफ़ी लाभ मिलेगा। उनके साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी और उनके प्रयासों के सकारात्मक परिणाम सामने आएंगे। विदेश यात्रा के योग भी बन सकते हैं। मित्रों, राशि 12 हैं, लेकिन हमने उन पांच राशियों को चुना है जिनके लिए Shani का वक्री अवस्था बहुत ही लाभकारी रहेगी। आशा है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और भारत भूषण गौड़ का प्रणाम। धन्यवाद।